ये जो डिज़ाइन दिख रही है ये बिरला पुट्टी के अंदर है और ये डिज़ाइन हमने तैयार करी थी, तो इसकी मैं आपको पूरी वीडियो दिखाता हूँ। और ये हम इस पिलर पे अब टेप लगाने वाले हैं, जो एब्रो टेप होगी हमारे पास, एशियन पेंट वाले की ले लो, चाहे कोई सी भी आप एब्रो टेप ले लो। पिलर के चारों में एक साइड से हमने नाप लेके और डेढ़ फीट के ऊपर हम एब्रो टेप लगा रहे हैं, यानी कि कोई सर्किल के अंदर घूम के आपको एब्रो टेप लगानी है, पूरी नाप से लगानी है, ऐसा नहीं हो कि आप एब्रो टेप ऊपर नीचे कर दो, क्योंकि इसमें फिर बाद में डबल शेड होगा कलर में, तो ये हम इसमें एब्रो टेप लगा रहे हैं। और ये जो डिज़ाइन हम तैयार करने वाले हैं वो हमारे पास बिरला का कट्टा है और बिरला की हमारे पास पुट्टी है और बिरला वॉल पुट्टी के अंदर हम इसको तैयार कर रहे हैं और कोई दूसरा केमिकल नहीं डाला हुआ है, केवल बस पानी और पुट्टी तैयार करी हुई है। और इसके बाद में आपको लेप लगाना है पिलर के ऊपर, हाथ से लगा लो चाहे पत्ती से लगा लो, मेरे ख्याल से हाथ से लगाने से ज़्यादा बेस्ट होगा, क्योंकि हाथ से इस पर क्या होगा कि माल भी ज़्यादा लगेगा और जो डिज़ाइन है वो आपकी अच्छी तरीके से निकल के आएगी। तो ये हम इस पिलर के ऊपर लेप लगा रहे हैं पुट्टी का, और पुट्टी लेप होने के बाद में आपको उंगलियों से ही इस पर निशान बनाने हैं, ऐसे टेढ़े मेढ़े किसी भी तरीके से बना सकते हो आप, कुछ भी बना सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं भाई आप मैं बना रहा हूँ उसी हिसाब से बनाओ, जैसे आपकी इच्छा हो, जो आपका मन करे उस हिसाब से आप हाथ घुमा लो और टेढ़े मेढ़े इसके निशान कर लो। क्योंकि हमने भी ये डिज़ाइन वैसे मैंने भी एक यूट्यूब पे देखी थी और उसके बाद में ये मैं इस पर तैयार कर रहा हूँ इस पिलर के ऊपर, तो इसके आपको पूरी वीडियो दिखा रहा हूँ। और ये वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल पे भी मिलेगी आपको और मेरे पेज पे भी पूरी वीडियो मिल जाएगी। इसी तरीके से आपको ऐसे टेढ़े मेढ़े टेढ़े मेढ़े इस पर हाथ चलाना है। देख लो मैं जिस तरीके से चला रहा हूँ, आप वो सेम डिज़ाइन देना चाहो तो इस हिसाब से चला लो, और अगर आपको कुछ अलग डिज़ाइन चाहिए तो आप अपने हिसाब से आपका हाथ चला सकते हो। और हम तो इसमें ये डिज़ाइन देखें और उसके बाद में इनकी टेप निकालनी है, पाँच या पाँच मिनट बाद में ये टेप निकाल दो, ताकि पुट्टी की अगर आप जल्दी निकालते हो तो फिर वो थोड़ा लेवलिंग बिगड़ सकती है, क्योंकि जाडी पुट्टी चढ़ा रखी है हमने इस पर, तो वो थोड़ी नीचे आने की दिक्कत होती है, इसलिए आप पाँच मिनट बाद में आप टेप निकाल सकते हो। और ये पूरे पिलर पे आप एक तरफ से शुरू हो जाओ और पूरे पिलर पे ये पुट्टी चढ़ाते रहो, क्या वो लेप चढ़ाना है और आपको टेढ़ा मेढ़ा बनाना है, जो कुछ भी बना सकते हो आप बना सकते हो। और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को फॉलो करें, लाइक करें और शेयर करें, और लास्ट में कमेंट करके ज़रूर बतावें कि आपको हमारा काम पसंद आया या फिर नहीं आया, क्योंकि देखो लाइक और कमेंट से ही हमें पता चलता है भाई हाँ बंदों को काम समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, क्या है क्या नहीं है। तो आप एक बार कमेंट करके ज़रूर बता देवें।
इसी तरीके से हमने इस पर चारों मेर इस पर लेप लगा के और ये डिज़ाइन तैयार करी हुई है। और इसकी मैं एक मेन चीज़ इस पर जो कलर करना था वो मैं उसकी वीडियो लेना थोड़ी मेरे ख्याल ध्यान से निकल गई थी, तो मैं उसकी वीडियो नहीं ले पाया हूँ। लेकिन आप, मैं जिस तरीके से समझा रहा हूँ आपको, आप आराम से उस डिज़ाइन को तैयार कर सकते हो। और ये पूरा पुट्टी होने के बाद में आपको इस पर बढ़िया घिसाई करनी है रेजमाल पेपर से। घिसाई होने के बाद में प्राइमर लगा के आप डार्क कोई सा ही कलर डाल दो, जैसा जो आपके बिल्डिंग के कॉम्बिनेशन के हिसाब से हो ना, आप वो कलर डाल दो इसमें पीछे डार्क डार्क बैकग्राउंड में। और ऊपर चाहे तो आप कॉपर ले लो, चाहे गोल्डन ले लो, चाहे दूसरा कोई सा ही पेंट ले लो। रोलर की सहायता से आपको ऊपर बाद में डिज़ाइन देनी है और बाकी आप बैकग्राउंड में डार्क कलर डालिए। और अगर बैकग्राउंड में लाइट कलर दे रहे हो तो ऊपर डार्क ले लो, और अगर बैकग्राउंड डार्क दे रहे हो तो ऊपर लाइट ले लो, ताकि दिखने में और सुंदरता में वो चीज़ बेस्ट लगेगी। और ये हमने पाँच सात मिनट रुके, ये टेप निकाल दी थी इसकी। अब इसका काम होगा वो है इसका घिसाई प्लस प्राइमर और उसके बाद में इस पर कलर। और कलर हम इसमें एपेक्स ले रहे हैं, प्लास्टिक पेंट, आप भले कोई सा ही ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। ये इसकी पूरी टेप निकाल दी हमने और अब टेप निकालने के बाद में इसकी अच्छी तरीके से हम इसकी घिसाई करने वाले हैं, क्योंकि बिना घिसाई तो मज़ा नहीं आएगा, तो आपको घिसाई तो करनी पड़ेगी। और ऐसे भी नहीं हो कि आप दबा के घिसाई कर दो, नॉर्मल घिसाई कर देना। और ये हमने इसमें बैकग्राउंड में जो कलर डाला था वो ब्लैक टाइप का था, ब्लू ब्लैक, और बाकी ऊपर हमने इसमें गोल्डन दे रखा है। तो कैसा लगा हमारा काम एक बार कमेंट करके ज़रूर बतावें और मेरी वीडियो शेयर कर दे ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि और भी पेंटर भाई हमसे जुड़ सके।